Hello guys, welcome back. Eye care taker में आपका स्वागत है। I am doctor Deepak Thakur. आज का हमारा जो टॉपिक है वो है puffyness. आँखों के नीचे जो हमारी puffyness हो जाती है, आँख के नीचे जो हमारी स्वेलिंग हो जाती है, उसके क्या-क्या कॉजेज़ होते हैं, क्या-क्या हम अपनी डेली लाइफ में चेंजेस लाएं जिससे वो हमारी puffyness कम हो, और क्या-क्या चेंजेस अपनी डेली लाइफ में हम लाएं, अपनी डेली डाइट में लाएं जिससे हमारी अगर puffyness हमको हो रखी है तो वो ठीक हो जाए। आईलिड के नीचे जो puffyness होती है उसके कुछ कॉज है जिसकी वजह से वो हमको होती है। पहला कॉज की बात करें, पहला कॉज हमारी जो डेली लाइफ में जो हम सॉल्ट का इंटेक करते हैं, मतलब नमक खाते हैं, उस पर डिपेंड करता है। अगर हम अपनी डेली लाइफ में नमक को ज़्यादा कंज्यूम करते हैं तो शायद हमारी आंखों के नीचे puffyness आ जाए। नमक का और puffyness का क्या कोरिलेशन है? नमक जब हम ज़्यादा खाते हैं तो नमक ज़्यादा खाने से हमारी बॉडी में जो वाटर का इंटेक होता है वो थोड़ा बढ़ जाता है। हमारी बॉडी में वाटर थोड़ा ज़्यादा स्टोर रहता है, जिसकी वजह से हमारी जो सेल्स होती हैं उनमें puffyness आ जाती है और वो स्वेल कर जाती है, जिसकी वजह से हमारी आंखों के नीचे स्वेलिंग आ जाती है। दूसरा पॉइंट हम बात करें, अगर हमको कभी कोई एलर्जी हो गई है, आँख में कोई इन्फेक्शन हो गया है, इन्फ्लेमेशन हो गई है, जिसकी वजह से भी हमारे जब आँख में एलर्जी होती है तो उसका जो इन्फेक्शन होता है, वायरस होता है, वो हमारी पूरी आँख को इफ़ेक्ट करता है, जिसकी वजह से हमारी आँख में स्वेलिंग आ जाती है और हमारी आँख में नीचे puffyness आ जाती है। तो अगर आपको कोई एलर्जी हुई है या आपको कोई इन्फेक्शन हुआ है तो उसका आप प्रॉपर ट्रीटमेंट लें ताकि आपको puffyness ना आए या इन्फेक्शन आपकी आँख के अंदर अगर स्टोर है या हुआ है तो वो अच्छे से क्योर हो जाए। तीसरा पॉइंट की हम बात करें, अगर आपको कोई डिसीज़ है, मतलब कोई बीमारी है, जैसे thyroid. Thyroid में क्या होता है कि आपको आँख के नीचे puffyness आने के चांसेस रहते हैं। अगर आपको thyroid है तो आप उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लीजिए, उसको एग्जामिन कराइए कि आपका अभी thyroid कितना है, बाद में कितना है, ताकि आपको thyroid बढ़े ना और आपकी बॉडी में वो जो चेंजेस आते हैं thyroid की वजह से वो ना आए। चौथा अगर पॉइंट बात करें तो एक जेनेटिकली भी हमारे puffyness आती है। अगर हमारे फैमिली में, हमारे ख़ानदान में किसी के puffyness है या रहती है तो वो हमारे हो सकता है कि हमको भी रहे, तो जेनेटिकली भी puffyness आती है। पांचवी बात करें तो एज, एज भी puffyness में अच्छा खासा मैटर करती है। जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती जाती है, हम बूढ़े होते जाते हैं, तो एक टाइम आ जाता है तो हमारी स्किन की जो इलास्टिसिटी होती है हमारे स्किन की, जो कैपेबिलिटी होती है वो लूज़ होने लग जाती है हमारी स्किन, जिसकी वजह से हमारे रिंकल्स आ जाते हैं और हमारी आंख में puffyness आ जाती है। ये कुछ पांच कॉज थे जिसकी वजह से हमारी आंख में puffyness आती है, वो मैंने आपको अच्छे से समझाया। उसके बाद अगर अब हम बात करें कि हमारे अगर puffyness आ गई है तो हम उसको कैसे अपनी आंख से दूर करें, कैसे अपना इससे बचाव करें। puffyness का अगर आपको कोई बीमारी है, थायराइड है, एलर्जी है, तो पहले आप उसका इलाज कराएं, जिसके, जिससे अगर कोई बीमारी की वजह से आपको puffyness आई है तो वो उसकी वजह से ठीक हो जाएगी। बीमारी जब आपके शरीर से बाहर चली जाएगी तो puffyness भी आपकी चली जाएगी। अगर हम बात करें कि हमारे नॉर्मली puffyness आई हुई है, वो नहीं जा रही है, उसके लिए हमको क्या करना होगा, हमको अपना आँख को, अपनी puffyness को अब ठंडे ठंडी चीज़ से सेक करना होगा, दस मिनट सुबह दस मिनट शाम। उसके लिए हम कोई भी कुकुम्बर ले सकते हैं या फिर कोई स्पून ले सकते हैं जिसको हम अपने फ्रीज़र में रख सकते हैं, या फिर आजकल तो मार्केट में आई मास्क आए हुए हैं, मेडिकल स्टोर पे ईज़िली मिल जाते हैं, वो आप ले सकते हैं। उसको अपने फ्रीज़र में कुछ देर के लिए रखिए, उसके बाद अपनी आँख पे प-, आँख पे बांध के आप दस-दस मिनट का सुबह और शाम को सेक कर सकते हैं, जिससे आपकी puffyness ठीक हो जाएगी। अगर मेडिकल ट्रीटमेंट की बात करें, कोई क्रीम या हम कौन सा ट्यूब लगाएं जिससे हमारी puffyness जाए, तो हमारा कैफीन का बना हुआ ट्यूब आते हैं, स्किन क्रीम आती हैं जो हमारी puffyness को कम करती हैं, जो हमारी ब्लड सेल्स या कुछ ब्लड क्लॉट्स जो कुछ भी हमारी आंख के नीचे अगर कुछ स्टोर हो गया है तो कैफीन वाली जो क्रीम आती है वो उस इंजरी या जो भी हमारी ब्लड सेल डैमेज हो रखी है उसको रिसर्कुलेट करती हैं और उसको फिर से ठीक कर देती हैं, जिससे हमारी puffyness ठीक हो जाती है। ये कुछ ट्रीटमेंट हैं जिससे हम अपनी puffyness को ठीक कर सकते हैं और अपनी ब्यूटीफुल आइज़ को अच्छे से रख सकते हैं, जिससे हमारा और इम्प्रेशन जो है सामने वाले आदमी पर और ज़्यादा अच्छा पड़े और हमारी आंखें एकदम अच्छी लगे। बाकी आज के लिए इतना ही। बाकी मैं अपनी और जो नई वीडियो लाऊंगा उसमें भी आपको ऐसी जानकारी देता रहूँगा। Thank you for watching my video. Please like and subscribe.